नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं उत्तराखंड राज्य के जो राजकीय नर्सिंग कॉलेज यानी कि जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं उनके जो ट्यूटर की वैकेंसी आई है, टोटल 40 वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। ठीक है, तो इस वैकेंसी के अंदर कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या-क्या कंडीशन है और सभी कंडीशन के बारे में इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। इसके अंदर MSc के साथ साथ BSc नर्सिंग और post basic BSc nursing वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये जो नोटिस है 5 अप्रैल को आ गया था। वैसे भी हमने जो अपने जो ग्रुप है Haryana Nursing Students नाम से टेलीग्राम, फेसबुक और जो Whatsapp group है वहाँ पे भी हमने ये नोटिस डाल दिया था। तो आप लोगों ने चेक भी कर लिया होगा। काफ़ी क्वेश्चन आ रखे थे कि हम अप्लाई कर सकते हैं नहीं कर सकते, इसके अंदर रजिस्ट्रेशन कहाँ का मांगा है। तो रजिस्ट्रेशन तो ऑल ओवर इंडिया कहीं का भी हो सकता है। बाकी जो कंडीशन है हम आगे इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले 5 अप्रैल को ये नोटिस आ गया था और जो ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होने वाले हैं वो 6 अप्रैल से हो जाएंगे। ठीक है, इसके बाद जो अंतिम डेट है यानी कि लास्ट डेट जो है 5 मई 2021 है। 5 मई 2021 से पहले पहले आप लोगों को जो ये फॉर्म है वो अप्लाई कर लेना है। इसके बाद आगे हम बात करें तो जो फीस है इसकी 5 मई 2021 से पहले पहले ही आपको कटवा लेनी है। इसकी जो फ़ीस की बात करें तो हम जो जनरल कैंडिडेट हैं उनके लिए 300 रुपये फ़ीस है और जो कैटेगरी है जितनी भी एस सी, बी सी और O B C, E W S सभी की 150 रुपये फ़ीस रहने वाली है। ठीक है, इसके बाद आगे हम बात करें टोटल 40 वैकेंसी है जिसके अंदर जनरल के लिए 17 वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। ठीक है, बाकी कैटेगरी वाइज अपनी अपनी देख लेना आप लोग। और बात करें हम जो कैटेगरी है वो जो बाहर के कैंडिडेट है वो जनरल के अंदर ही काउंट होंगे और जो रिजर्वेशन कैटेगरी है वो जो यूके की स्टेट के हैं सिर्फ उन्हीं के लिए अप्लीकेबल है। आगे हम इसके अंदर बात करते हैं जो आपका पे स्केल है वो 44,900 से लेकर 1,42,000 लेवल 7 के अकॉर्डिंग यहाँ पे रहने वाला है। ठीक है, इसके बाद इसको अप्लाई कौन-कौन कर सकता है तो MSc नर्सिंग हो या फिर BSc नर्सिंग हो या फिर post basic BSc nursing हो, और इसके साथ एक साल का आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस नहीं चलने वाला इसके अंदर। आप लोगों को इसके अंदर एक साल का जो एक्सपीरियंस है वो कॉलेज का होना चाहिए, यानी कि आपका जो टीचिंग का एक्सपीरियंस एक साल का होना चाहिए और जो एक्सपीरियंस की एक्सपीरियंस है वो लास्ट डेट से पहले पहले का होना चाहिए। जो इसकी फॉर्म की जो लास्ट डेट है उससे पहले पहले का आप लोगों को एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके बाद जो एज क्राइटेरिया है वो 22 से लेके 42 तक यहाँ पे रहने वाला है। ठीक है, अब यहाँ पे बात करें जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे लिखा हुआ है अभ्यर्थी को देश के किसी भी राज्य में नर्सिंग काउंसिल में ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक वैध नवीनीकृत स्थायी पंजीकरण प्रमाण प्रमाण पत्र होना चाहिए, यानी कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो किसी भी स्टेट का हो कोई ज़रूरी नहीं है। ठीक है, जो रजिस्ट्रेशन है वो लास्ट डेट से पहले का होना चाहिए और जो एक्सपीरियंस है वो भी लास्ट डेट से पहले का होना चाहिए। अब देखो इसके अंदर मेन चीज़ पॉइंट नंबर 8 में यहाँ पे बताई गई है जो आपका सीधी भर्ती पे भर्ती हेतु आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट अथवा एवं समकक्ष स्तर की उत्तराखंड राज्य से स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से उत्तीर्ण किया हो। यानी कि आपकी जो दसवीं बारहवीं है वो उत्तराखंड राज्य से ही होनी चाहिए, अदरवाइज़ आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। अगर आप लोगों ने वो दसवीं और बारहवीं है वो किसी अदर स्टेट से की हो तो आप इस चीज़ के लिए अप्लीकेबल नहीं हो। तो आपको जो दसवीं और बारहवीं का जो मार्कशीट है वो उत्तराखंड बोर्ड से होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो आई थिंक आप लोगों को ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो और भी अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट डाल सकते हो। Okay, thank you, thank you so much.